नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gk help with jrb पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे प्री बीएसटीसी एग्जाम 2020 के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट राजस्थान सामान्य ज्ञान के 50 क्वेश्चनों के बारे में। आप सभी को मालूम है राजस्थान सामान्य ज्ञान से संबंधित प्री बीएसटीसी एग्जाम में 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यह हमारा पार्ट फर्स्ट है। आने वाले समय में और भी वीडियो आपको मिलेंगे राजस्थान सामान्य ज्ञान से संबंधित लगातार। तो आप इस YouTube channel Gk help with jrb को सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, उसे ज़रूर ज्वाइन करें और टेलीग्राम चैनल का भी लिंक दिया गया है, उसे भी ज़रूर ज्वाइन करें। बता देता हूं दोस्तों, इस टेलीग्राम चैनल पर आपको इन वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी। और साथ ही दोस्तों ध्यान रखना, वीडियो के अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद राजस्थान में सबसे प्राचीन व सबसे नवीन रियासत कौन सी थी? ऑप्शन आपके सामने दोस्तों, आपके सामने दो या तीन सेकंड का समय रहेगा क्वेश्चन का जवाब देने के लिए। तो बात करें दोस्तों सबसे प्राचीन व सबसे नवीन रियासत, तो वो थी मेवाड़ व झालावाड़, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। आप सभी को मालूम है यह एकीकरण से संबंधित है क्वेश्चन है। सीधा सा क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे प्राचीन रियासत कौन सी थी, तो याद रखना मेवाड़, और सबसे नवीन रियासत झालावाड़। दोस्तों एकीकरण से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि अक्सर प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि एकीकरण कब शुरू हुआ था, तो याद रखना दोस्तों 18 मार्च 1948 को एकीकरण शुरू हुआ था। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है और बहुत बार पूछा गया है। 18 मार्च 1948 को एकीकरण शुरू हुआ था, जब मत्स्य संघ का क्या होता है, उद्घाटन होता है। अगर बात करें एकीकरण समाप्त कब हुआ था, यानी कि समापन कब होता है, 1 नवंबर 1956 को। कब होता है? 1 नवंबर 1956 को एकीकरण का समापन हुआ था। दोस्तों 18 मार्च 1948 को एकीकरण शुरू हुआ और 1 नवंबर 1956 को समाप्त हुआ। तो ये कितना समय एकीकरण निर्माण में लगा? तो 8 वर्ष 7 माह 14 दिन। 8 वर्ष 7 माह 14 दिन एकीकरण में टोटल जो समय लगा था।
और एकीकरण के समय राजस्थान में कुल रियासतें कितनी थी? 19 रियासतें, तीन ठिकाने और एक केंद्र शासित प्रदेश। अगर बात करें इस केंद्र शासित प्रदेश का नाम क्या था? एक अजमेर मेरवाड़ा, और तीन जो ये ठिकाने थे वो इनके क्या नाम थे? इनके नाम थे दोस्तों, आप याद कर सकते हैं स्ट्रिक से नकुल से, न से नीमराना, कु से कुशलगढ़, ल से लावा। जो नीमराना है वो अलवर जिले में स्थित है, कुशलगढ़ है वो बांसवाड़ा जिले में स्थित है और लावा है वो टोंक जिले में स्थित है। तो ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट एकीकरण से संबंधित फैक्ट थे जो कि आपको याद होने चाहिए। तो आपको याद रखना है सबसे प्राचीन रियासत मेवाड़ और सबसे नवीन रियासत झालावाड़, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के एकीकरण के चतुर्थ चरण को किस नाम से जाना जाता है? जो एकीकरण का चौथा चरण है उसे किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन आपके सामने संयुक्त राजस्थान, संयुक्त वृहद राजस्थान, राजस्थान संघ, वृहद राजस्थान। तो दोस्तों जो एकीकरण का चौथा चरण है उसे जाना जाता है वृहद राजस्थान के नाम से, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। दोस्तों वृहद राजस्थान का उद्घाटन कब हुआ था? आपको याद होगा 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को वृहद राजस्थान का उद्घाटन हुआ था। दोस्तों लगभग जो राजस्थान का जो निर्माण है वो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को हो गया था। इसी कारण 30 मार्च को मनाया जाता है राजस्थान दिवस। क्या बनाया जाता है? राजस्थान दिवस है वो 30 मार्च को बनाया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है। और इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। चतुर्थ चरण का नाम था वृहद राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वाधिक गांव किस जिले में बसे हुए हैं? ऑप्शन आपके सामने है गंगानगर, हनुमानगढ़, जयपुर, जोधपुर। तो बात करें सर्वाधिक गांव की तो वो है दोस्तों श्री गंगानगर जिले में, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे कम गांव राजस्थान के किस जिले में बसे हुए हैं तो याद रखना दोस्तों इसका क्या उत्तर हो जाएगा? सिरोही। क्या उत्तर हो जाएगा? सिरोही। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। दोस्तों अगर यह आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी इन वीडियो से बेनिफिट मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगला क्वेश्चन है, नागफनी एवं सज्जनगढ़ की पहाड़ियां किस जिले में विस्तृत है? यानी कि जो नागफनी और सज्जनगी सज्जनगढ़ की पहाड़ियां ये किस जिले में फैली हुई है? ऑप्शन आपके सामने उदयपुर, राजसमंद, कोटा, अजमेर। तो इसका जो ए ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। उदयपुर जिले में नागफनी व सज्जनगढ़ की पहाड़ियां फैली हुई है, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिमी राजस्थान में पाया जाने वाला वह विषैला सर्प जो सांस में विष भर देता है।
विषैला सर्प जो सांस में विष भर देता है। ऑप्शन है नाग, पीवना, दम्बी, सांसड़ा। तो यहाँ पर ध्यान रखना दोस्तों, इसका बी ऑप्शन राइट हो जाए, पीवना। पीवना पश्चिमी राजस्थान में पाया जाता है जो कि सांस में विष भर देता है। तो इसका बी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में वाष्पोत्सर्जन की वार्षिक दर सबसे अधिक किस जिले में मिलती है? ऑप्शन आपके सामने है डूंगरपुर, बांसवाड़ा, जैसलमेर, गंगानगर। अगर बात करें राजस्थान में वाष्पोत्सर्जन की वार्षिक दर सबसे अधिक मिलती है जैसलमेर में। कहां पर मिलती है? जैसलमेर में, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद है रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, घड़ियालों के संरक्षण हेतु कौन सा अभयारण्य बनाया गया है? घड़ियालों के संरक्षण हेतु अभयारण्य वो कौन सा बनाया गया है? इसका जवाब आपको देना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा जवाहर सागर अभयारण्य, जो कि कोटा में स्थित है, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है। दोस्तों आपको याद रखना है जवाहर सागर अभयारण्य कहां पर स्थित है? कोटा में। रावली टोडगढ़ अभयारण्य अजमेर में, धरा अभयारण्य कोटा में। तो ये ध्यान रखना है दोस्तों, अक्सर यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जो क्वेश्चन में फैक्ट दिखाई देते हैं उन्हें आपको नोट कर लेना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनास नदी पर बिसलपुर बांध किस जिले में बनाया गया है? सबसे पहले तो एक फैक्ट आपको याद रखना है कि जो बिसलपुर बांध है वो किस नदी पर बनाया गया, तो याद रखना है बनास नदी पर। अब आपको बताना है कि यह किस जिले में बनाए गए। ऑप्शन आपके सामने भीलवाड़ा, राजसमंद, बूंदी, टोंक। तो बिसलपुर बांध है यह टोंक जिले में बनाया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोगुंदा की पहाड़ियों से निकलने वाली आयड़ नदी उदयसागर झील से निकलने के बाद क्या कहलाती है? ऑप्शन आपके सामने बागड़ी, सोम, चंद्रभागा, बेड़च। तो दोस्तों गोगुंदा की पहाड़ियों से निकलती है आयड़ नदी। कौन सी नदी? आयड़ नदी। और ये उदयसागर झील में प्रवेश करती है। किस झील में प्रवेश करती है? उदयसागर झील में। और इस झील में प्रवेश करने के बाद जब ये नदी निकलती है तो उस समय इसका नाम होता है बेड़च। क्या नाम होता है? बेड़च। ध्यान देना दोस्तों, इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा यांत्रिक कृषि फोरम कहाँ स्थित है? ऑप्शन आपके सामने चौमू जयपुर, नसीराबाद अजमेर, जोड़बीड़ बीकानेर, सूरतगढ़ श्री गंगानगर। तो दोस्तों एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा यांत्रिक कृषि फोरम सूरतगढ़ श्री गंगानगर जिले में स्थित है, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट हो जाए। दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है, तो आपको याद रखना है एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा यांत्रिक कृषि फोरम सूरतगढ़ श्री गंगानगर जिले में स्थित है।
चलते हैं नेक्स्ट question पर। अगला question है, कपास की फसल को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? स्थानीय भाषा में कपास की फसल को क्या कहा जाता है, यह बताना है दोस्तों। ऑप्शन आपके सामने, मनिया, कपासिया, बनिया, नीगड़ी। तो दोस्तों कपास की फसल को स्थानीय भाषा में कहा जाता है बनिया, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। नेक्स्ट question है, राज्य की वह बोली जिसमें सिंधी भाषा के शब्दों का मिश्रण देखने को मिलता है। सिंधी भाषा के शब्दों का मिश्रण है वो किस बोली में देखने को मिलता है? तो दोस्तों इसका उत्तर राइट हो जाएगा ऑप्शन बी थल्ली। जो थल्ली बोली है दोस्तों ये राजस्थान के उत्तरी भाग में बोली जाती है। किस भाग में? उत्तरी भाग में। आपको मैं याद कर बताऊं दोस्तों, जो राजस्थान के श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले हैं, कालीबंगा जो सभ्यता है वो दोस्तों हनुमानगढ़ जिले में स्थित है, घग्गर नदी पर। ये कालीबंगा शब्द है ये सिंधी भाषा का शब्द है। यह भी question पूछा गया कि कालीबंगा शब्द है ये किस भाषा का शब्द है, तो याद रखना सिंधी भाषा का। और इसका अर्थ क्या होता है? काले रंग की चूड़ियां। तो याद रख सकते हैं गंगानगर और हनुमानगढ़ जो जिले हैं वो राजस्थान के उत्तरी भाग में, तो इससे आप आसानी से याद कर सकते हैं कि ये उत्तरी भाग में बोली जाती है और सिंधी भाषा है के शब्दों का जो मिश्रण है वो थल्ली में देखने को मिलता है। तो चलते हैं नेक्स्ट question पर। अगला question है, हाला झालारी कुंडलिया के रचयिता है। इंपॉर्टेंट question है, हाला झालारी कुंडलिया और इसके रचयिता है ईश्वरदास बारट, यानी कि इसका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। ईश्वरदास बारट हाला झालारी कुंडलिया के लेखक है। अगला question है, जामा या अंगरखी के ऊपर कमर पर बांधा जाने वाला वस्त्र कहलाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट question है, जामा या अंगरखी के ऊपर कमर पर बांधा जाने वाला जो वस्त्र है उसे कहते हैं पटका। क्या कहते हैं? पटका, यानी कि इस question का बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, शरीर के ऊपरी भाग में कमर या घुटनों तक पहना जाने वाला वस्त्र कहलाता है। तो ध्यान देना दोस्तों, शरीर के ऊपरी भाग में कमर या घुटनों तक पहना जाने वाला वस्त्र अंगरखी कहलाता है, यानी कि इस question का ए ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। राजस्थान कला एवं संस्कृति से संबंधित question है और राजस्थान कला एवं संस्कृति से संबंधित question परीक्षाओं में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखना है।
अगला question है, चैत्र व अश्विन नवरात्रों में किस देवी का मेला भरता है? ध्यान देना दोस्तों, चैत्र व अश्विन नवरात्रों में जो देवी का मेला भरता है वो है शिला माता, करनी माता और जीण माता। यानी कि इस question का डी ऑप्शन राइट हो जाए, उपयुक्त सभी। आप सभी को मालूम है दोस्तों जो शिला माता है इनका मंदिर कहाँ स्थित है? शिला माता का जो मंदिर है वो है चाकसू जयपुर में। याद रखना, बहुत बार question पूछा गया है कि शिला माता का मंदिर कहाँ स्थित है? चाकसू जयपुर में। करनी माता का देशनोक बीकानेर में और जीण माता का रेवासा सीकर में। तो याद रखना इनका जो मेला भरता है वो चैत्र और अश्विन नवरात्रों में भरता है। अगला question है, सुमेलित युगम नहीं है, यानी कि इनमें से कौन सा सुमेलित है नहीं है। अगर बात करें बदाना माता जो कि कोटा जिला, ये सही है। छींच माता डूंगरपुर, ये सही नहीं है दोस्तों। छींच माता का जो मेला भरता है दोस्तों वो भरता है बांसवाड़ा में। कहाँ भरता है? बांसवाड़ा में, याद रखना। और छींक माता जयपुर, ये भी सही है। ज्वाला माता जोबनेर, ये भी सही है। तो इसका जो बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाए, छींच माता डूंगरपुर, ये वाला युगम सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं। अगला question है, संत चरणदास जी का जन्म किस गांव में हुआ था? तो संत चरणदास जी का जन्म है वो हुआ था दोस्तों डेरा गांव अलवर में। कहां पर हुआ था? डेरा गांव अलवर में, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है, संत चरणदास जी का जन्म डेरा गांव अलवर में हुआ था। अगला question है, अर्जुन लाल प्रजापति को कला के क्षेत्र में योगदान के लिए पद्मश्री मिला है, वह है। ऑप्शन आपके सामने गीतकार, मूर्तिकार, हस्तकार, संगीतकार। तो दोस्तों जो अर्जुन लाल प्रजापति है इनको कला के क्षेत्र में योगदान देने के लिए पद्मश्री अवार्ड मिला और ये मूर्तिकार है। क्या है? मूर्तिकार। तो इसका जो बी ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। अगला question है, पश्चिमी राजस्थान के ख्याति प्राप्त कलाकारों को आवश्यक प्रशिक्षण देने हेतु मरु कला ग्राम की स्थापना कहाँ की गई है? बहुत ही इंपॉर्टेंट question है, याद रखना दोस्तों। जो मरु कला ग्राम की स्थापना की गई है इसका जो मेन उद्देश्य है वो क्या है? पश्चिमी राजस्थान के ख्याति प्राप्त कलाकारों को आवश्यक प्रशिक्षण देना। इंपॉर्टेंट फैक्ट तो ये है, आपको याद रखना है। और ये कहाँ पर स्थापित किया गया है मरु कलाग्राम? तो आपको याद रखना है जैसलमेर में, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट हो जाए, मरु कलाग्राम जैसलमेर में स्थित है। चलिए नेक्स्ट question है, बनेश्वर में आदिवासियों का कुंभ भरता है।
कब भरता है ये बताना है दोस्तों। पहले तो आपको याद रखना है जो बनेश्वर स्थान है यहाँ पर आदिवासियों का कुंभ भरता है। कहाँ पर स्थित है ये? डूंगरपुर जिले में। और ये कब भरता है? माघ पूर्णिमा को, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। सभी के सभी क्वेश्चन दोस्तों प्री bstc exam 2020 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये वीडियो अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी इन वीडियो का फायदा मिल सके। तो आपको याद रखना है जो बनेश्वर मेला है ये डूंगरपुर में बढ़ता है, जिसे आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है, और ये माघ पूर्णिमा को बढ़ता है। अगला क्वेश्चन है, केशोराय पाटन मंदिर बूंदी में स्थित है, यह किसको समर्पित है? यानी कि किस भगवान को केशोराय पाटन मंदिर समर्पित है? ऑप्शन आपके सामने है, भगवान श्री कृष्ण को, भगवान श्री राम को, भगवान आदिनाथ को, भगवान केशव देव को। तो इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, भगवान श्री कृष्ण को केशोराय पाटन मंदिर जो कि बूंदी में स्थित है समर्पित है। दोस्तों इसका निर्माण किसने करवाया था? याद रखना 1601 ईस्वी में इसका निर्माण करवाया था शत्रुसाल ने। किसने? शत्रुसाल ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह किला जिसकी आजादी व अस्मिता की रक्षा के लिए वहां के ठाकुरों ने गोला बारूद खत्म होने पर दुश्मनों पर चांदी के गोले दागे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अक्सर प्रतियोगी परीक्षाओं में यह क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा किला आजादी व अस्मिता की रक्षा के लिए वहां के ठाकुरों ने गोला बारूद खत्म होने पर दुश्मनों पर चांदी के गोले दागे। तो यह किला है दोस्तों चूरू का किला, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बात है दोस्तों 1814 ईस्वी की, जब बीकानेर के महाराजा सूरत सिंह चूरू के महाराजा शिव सिंह पर आक्रमण करते हैं, तब शिव सिंह के पास जो गोला बारूद है वो खत्म हो जाता है और गोला बारूद खत्म होने के बाद में चांदी की गोले सूरत सिंह महाराजा की सेना पर डालते हैं। यह आपको ध्यान रखना है, गोले दागे जाते हैं। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि चूरू के किले का निर्माण किसने करवाया, तो सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में चूरू के किले का निर्माण ठाकुर कुशाल सिंह ने करवाया था। किसने? ठाकुर कुशाल सिंह ने सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में चूरू के किले का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है, सिवी जनपद के सिक्कों का संबंध किस सभ्यता से है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी नगरी, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। सिवी जनपद के सिक्कों का संबंध नगरी माध्यमिका से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विमल शाह ने आबू के दिलवाड़ा गांव में भगवान आदिनाथ का मंदिर कब बनवाया था? तो दोस्तों जो विमल शाह ने आबू के दिलवाड़ा गांव में भगवान आदिनाथ का मंदिर बनवाया था एक हजार इकतीस ईस्वी में, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है, आदिनाथ का मंदिर विमल शाह ने कहां पर बनवाया? आबू के दिलवाड़ा गांव में, और कब बनाया? एक हजार इकतीस ईस्वी में।
नेक्स्ट question है, किस किले का नाम बहादुर शाह प्रथम ने मोमिनाबाद रखा था? मोमिनाबाद किस किले का नाम बहादुर शाह प्रथम ने रखा था? तो याद रखना यह नाम रखा था आमेर का, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। आमेर का नाम परिवर्तित करके बहादुर शाह प्रथम है मोमिनाबाद कर देता है, तो इसका बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला question है, मंडोर का दुर्ग प्रतिहारों की किस शाखा द्वारा राठौड़ों को भेंट दिया गया? तो दोस्तों जो मंडोर का दुर्ग है जोधपुर में, यह प्रतिहारों की शाखा थी इंदा, इंदा इसके द्वारा राठौड़ों को भेंट दिया गया था। तो इस question का ए ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। मंडोर का दुर्ग प्रतिहारों की इंदा शाखा द्वारा राठौड़ों को भेंट दिया गया था। नेक्स्ट question है, आवा के युद्ध में किस अंग्रेज को मारकर क्रांतिकारियों ने उसके सिर को आउवा के किले पर लटकाया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट question है और आपको याद रखना है, इसका उत्तर हो जाएगा मैकमोसन। क्या हो जाएगा? मैकमोसन, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। चलते हैं नेक्स्ट question पर। किस आंदोलन का मामला प्रश्न के माध्यम से ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स में उठाया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट question है और यह question बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि किस आंदोलन का मामला प्रश्न के माध्यम से ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन में उठाया गया। तो ये आंदोलन था दोस्तों सीकर किसान आंदोलन, यानी कि इस question का डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, बिजोलिया किसान आंदोलन से विजय सिंह पथिक के अलग होने पर आंदोलन का नेतृत्व किसने संभाला? तो दोस्तों बिजोलिया किसान आंदोलन है, इससे विजय सिंह पथिक अलग हो गए थे। इसके बाद जो आंदोलन का नेतृत्व संभाला था वो संभाला था जमनालाल बजाज व हरिबाबू उपाध्याय ने, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट question है, वृहद राजस्थान संघ के उद्घाटनकर्ता कौन थे? तो दोस्तों वृहद राजस्थान संघ के उद्घाटनकर्ता थे, ऑप्शन आपके सामने जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, वी एन गाडगिल, हीरालाल शास्त्री। तो वृहद राजस्थान संघ के उद्घाटनकर्ता थे सरदार पटेल, यानी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल, यानी कि इस question का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ एकीकरण के जो शुरुआत के चार चरण हैं, प्रथम चरण मत्स्य संघ, इसके उद्घाटनकर्ता थे वी एन गाडगिल। द्वितीय चरण राजस्थान संघ, इसके उद्घाटनकर्ता भी वी एन गाडगिल थे। और तृतीय चरण है संयुक्त राजस्थान संघ, इसके उद्घाटनकर्ता थे जवाहरलाल नेहरू। और चौथा जो चरण है वो है वृहद राजस्थान, और इसके उद्घाटनकर्ता थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिन्हें भारत का लोहा पुरुष भी कहा जाता है। अगला question है, पान चराई से तात्पर्य है। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों पानी की निकासी पर लगान। क्या उत्तर हो जाएगा? पानी की निकासी पर लगने वाले लगान को पान चराई कहते हैं, यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पर राइट है।
नेक्स्ट question है, अरावली पर्वत श्रृंखला की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी शेर। दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? शेर। ध्यान देना दोस्तों, अरावली पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर। कौन सी है? गुरु शिखर, जिसकी ऊंचाई है 1722 मीटर या फिर 27 मीटर। दोस्तों 1722 मीटर या 27 मीटर क्यों है? क्योंकि 1722 मीटर तो इसकी ओरिजिनल ऊंचाई है और 5 मीटर है इसके ऊपर गुरु दत्तात्रेय का मंदिर बना हुआ है, उसके कारण इसकी ऊंचाई 1727 मीटर भी मानी जाती है। ये दोनों ऑप्शन एक साथ नहीं दिए जाते, लेकिन अगर दे दिए जाए तो इसका 1722 राइट होगा, लेकिन इन दोनों उत्तरों को भी आरपीएससी ने सही माना है, तो आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें गुरु शिखर के बाद में दूसरी जो सबसे ऊंची चोटी है वो है शेर, और इसकी जो ऊंचाई है वो है पंद्रह सौ सतानवे मीटर। कितनी है? पंद्रह सौ सतानवे मीटर। पहली गुरु शिखर होगी, दूसरी शेर होगी और तीसरी है जरगा, और जरगा की ऊंचाई कितनी है? चौदह सौ इकतीस मीटर। तो ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद है रखना है। चलिए नेक्स्ट question है, हल्दी घाटी एवं खानवा से संबंधित जिलों का क्रमशः सही युग्म कौन सा है? यानी कि जो हल्दी घाटी स्थान है और खानवा स्थान है ये कहाँ पर स्थित है? हल्दी घाटी दोस्तों कहाँ पर है? राजसमंद में। कहाँ पर है? राजसमंद में। और खानवा कहाँ पर है? भरतपुर में। तो इसका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगर बात करें दोस्तों हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था, तो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर को। कब हुआ था? 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर को। अगर बात करें खानवा का युद्ध कब हुआ था, तो खानवा का युद्ध हुआ था दोस्तों पंद्रह सौ सत्ताईस को। किन के मध्य हुआ था खानवा का युद्ध? बाबर और राणा सांगा के मध्य, जिसमें राणा सांगा हार जाता है और बाबर विजित होता है। और जो हल्दी घाटी का युद्ध है वो दोस्तों वो अकबर और महाराणा प्रताप के बीच हुआ था, जिसमें अकबर जीत जाता है। अगला question है, सागरमल गोपा का संबंध किस रियासत से है? ऑप्शन है बीकानेर, उदयपुर, जैसलमेर, किशनगढ़। तो दोस्तों सागरमल गोपा है, इनका संबंध था जैसलमेर रियासत से, यानी कि इस question का सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों आपने एक पुस्तक का नाम सुना होगा, जैसलमेर का गुंडा राज। दोबारा सुनना दोस्तों, जैसलमेर का गुंडा राज, इस पुस्तक के लेखक कौन है? सागरमल गोपा, और ये जैसलमेर रियासत से संबंधित थे। अगला question है, राजस्थान का सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने कोटा, सवाई माधोपुर, डूंगरपुर, उदयपुर। सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला है उदयपुर। कौन सा है? उदयपुर, यानी कि इस, इस question का डी ऑप्शन राइट हो जाए। अगर question पूछा जाए कि राजस्थान का न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है, तो याद रखना दोस्तों चूरू। न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला चूरू और सर्वाधिक वाला उदयपुर।
नेक्स्ट question है, शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा रचित ग्रंथ रूप मंडन का संबंध किस विषय से है? ऑप्शन है राजप्रसाद, मूर्तिकला, वास्तुकला, चित्रकला। तो दोस्तों शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा रचित ग्रंथ है रूप मंडन, इसका संबंध है मूर्तिकला से। किससे? मूर्तिकला से, यानी कि इस question का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो ध्यान रखना है आपको, इंपॉर्टेंट question है ये। अगला question है, राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर की स्थापना कब हुई? ध्यान देना दोस्तों, राष्ट्रीय मरु उद्यान जो कि जैसलमेर जिले में स्थित है, और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट है। वैसे दोस्तों बात करें, ये जैसलमेर और बाड़मेर इन दोनों जिलों में फैला हुआ है, लेकिन question में अक्सर ऐसा ही पूछा जाता है कि राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर की स्थापना कब हुई, और ज़्यादातर यही पूछा जाता है कि राष्ट्रीय मरु उद्यान कहाँ पर स्थित है, तो जैसलमेर। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं बता देता हूँ दोस्तों, जो राष्ट्रीय मरु उद्यान है इसका क्षेत्रफल कितना है? इकतीस सौ बासठ वर्ग किलोमीटर। कितना है? इकतीस सौ बासठ वर्ग किलोमीटर। और क्षेत्रफल की दृष्टि से यह राजस्थान का सबसे बड़ा उद्यान है। और ध्यान देना दोस्तों, जो राजस्थान का राज्य पक्षी है गोडावन, इसकी शरणस्थली भी राष्ट्रीय मरु उद्यान है। यह भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अगला question है, बंदूक द्वारा निशाना साधने का अभ्यास क्या कहलाता है? तो दोस्तों बंदूक द्वारा निशाना साधने का अभ्यास कहलाता है चांदमारी, यानी कि इस question का सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, पानी पाली जिले में किस नदी का उद्गम होता है? तो दोस्तों पाली जिले में सुकड़ी नदी का उद्गम होता है, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। कौन से जिले में? पाली जिले में, और सुकड़ी नदी का उद्गम होता है। चलिए नेक्स्ट question है, राजस्थान राज्य की आत्मा किस नृत्य को कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने घूमर, तेरहताली, भवाई, इंडोनी। तो दोस्तों राजस्थान राज्य की आत्मा कहा जाता है घूमर नृत्य को, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। यह भी इंपॉर्टेंट question है और अक्सर प्रतियोगी परीक्षाओं में ये पूछा जाता है। अगला question है, त्रिपुरा सुंदरी का मेला किस जिले में भरता है? तो दोस्तों त्रिपुरा सुंदरी का मेला भरता है बांसवाड़ा जिले में, यानी कि इस question का डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आपको याद रखना है, त्रिपुरा सुंदरी का मेला बांसवाड़ा जिले में भरता है। नेक्स्ट question है, अजय राज के वंशज विग्रह राज चतुर्थ द्वारा रचित प्रसिद्ध नाटक का नाम है। ध्यान देना दोस्तों, अजय राज के वंशज विग्रह राज चतुर्थ, इनके द्वारा रचित जो प्रसिद्ध नाटक है उसका नाम है हरिकेली, यानी कि इस question का डी ऑप्शन राइट है। क्या नाम है? हरिकेली। इंपॉर्टेंट question है और आपको याद रखना है। अगला question है, नवलखा सागर किस जिले में स्थित है? ध्यान देना दोस्तों, नवलखा सागर। ऑप्शन है उदयपुर, बूंदी, जोधपुर, जयपुर। तो दोस्तों जो नवलखा सागर है यह बूंदी जिले में स्थित है, यानी कि इस question का बी ऑप्शन राइट है। दोस्तों जो नवलखा नाम से चीजें बनी हुई है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ से question बहुत बार पूछा गया है। जिन विषय वस्तु को बनाने में 9 लाख रुपए का इस्तेमाल हुआ है उसे नवलखा कहा जाता है, ये ध्यान रखना है। अगर बात करें नवलखा सागर तो बूंदी जिले में हो जाएगा। नवलखा बावड़ी, ये question बहुत बार पूछा गया, नवलखा बावड़ी किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है डूंगरपुर जिले में। किस जिले में स्थित है? डूंगरपुर में। अगर question पूछा जाए कि नवलखा बुर्ज किस जिले में स्थित है तो यह स्थित है चित्तौड़गढ़ जिले में। किस जिले में स्थित है? चित्तौड़गढ़ जिले में। अगर question पूछा जाए कि नवलखा दरवाजा किस जिले में स्थित है तो नवलखा दरवाजा स्थित है दोस्तों रणथंभौर, रणथंभौर दुर्ग सवाई माधोपुर में। तो नवलखा दरवाजा किस जिले में है? सवाई माधोपुर में। और किस दुर्ग का है? रणथंभौर का। अगर question पूछा जाए कि नवलखा महल कहाँ पर है तो याद रखना उदयपुर में। नवलखा महल कहाँ पर है? उदयपुर में। अगर question पूछा जाए कि नवलखा दुर्ग है वो कहाँ पर स्थित है तो याद रखना झालरापाटन में। कहाँ पर स्थित है? झालरापाटन में। अगर question पूछा जाए कि नवलखा आभूषण है कहाँ पर पहना जाता है तो याद रखना गले में। ये कुछ दोस्तों नवलखा आभूषण, नवलखा नाम से जो चीजें बनी हुई है उनसे संबंधित मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट थे जो अक्सर प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट question है, राज्य में प्रवेश करने वाले पश्चिमी विक्षोभों का उत्पत्ति क्षेत्र है। तो दोस्तों जो पश्चिमी विक्षोभ है राज्य में प्रवेश करते हैं इनका उत्पत्ति क्षेत्र है भूमध्य सागर, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। जो सर्दियों में दोस्तों बारिश होती है जिन्हें मावट कहा जाता है, मावट, वो इन्हीं पश्चिमी विक्षोभों के कारण होती है, यह भी आपको ध्यान रखना है। अगला question है, राजस्थान के किस राज्य के शासक ने अजमेर में लॉर्ड मेयो द्वारा आयोजित दरबार में भाग नहीं लिया था? दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, ये थे जोधपुर के शासक महाराजा तख्त सिंह। कौन थे? जोधपुर के शासक महाराजा तख्त सिंह, जो अजमेर में लॉर्ड मेयो द्वारा आयोजित दरबार में भाग नहीं लेते, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट question है, उस्ताद कहलाने वाले चित्रकारों द्वारा भित्ति चित्र किस नगर में बनाए गए? ऑप्शन है चूरू, बीकानेर, जोधपुर, अजमेर। तो दोस्तों जो उस्ताद कहलाने वाले चित्रकार थे इनके द्वारा भित्ति चित्र बनाए गए थे बीकानेर में, यानी कि इस, इस question का बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, सुहागिन औरतें अपने पति के स्वास्थ्य, दीर्घायु एवं मंगल कामना हेतु कौन सा व्रत करती है? आप सभी को मालूम है यह व्रत होता है करवा चौथ, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है। करवा चौथ है वो सुहागिन औरतें करती है अपने पति की स्वास्थ्य, दीर्घायु और मंगल कामना हेतु।
नेक्स्ट question, राजस्थान की पहली रेल बस सेवा कहाँ प्रारंभ की गई? तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान देना, पहली रेल बस सेवा है ये प्रारंभ हुई थी मेड़ता रोड से मेड़ता सिटी के मध्य, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। अगर बात करें दोस्तों प्रथम जो रेल है वो कब चली थी, वो कहाँ से कहाँ तक चली थी? आगरा फोर्ट से बांदीकुई के मध्य, ये भी ध्यान रखना दोस्तों। अपने राजस्थान की बात करें, आगरा को आगरा फोर्ट से बांदीकुई के मध्य, यानी कि ये राजस्थान से संबंधित है। अगर बात करें भारत की तो थाने टू मुंबई के मध्य ये चली थी। अगला क्वेश्चन है, हाथी महोत्सव का आयोजन किस जिले में होता है? तो हाथी महोत्सव है इसका आयोजन होता है दोस्तों जयपुर में, यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। और अंतिम क्वेश्चन है आज का, करौली को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों करौली को अन्य किस नाम से जाना जाता था? कल्याणपुरी के नाम से, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट 50 क्वेश्चन जो कि प्री bstc exam 2020 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप प्री bstc exam की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद पास में जो बेल आइकन आता है उसे प्रेस कर दें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में, जिसका जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है, जैसलमेर के नरेश कुलदेवी के रूप में निम्न में से किस देवी की पूजा करते हैं? ऑप्शन है स्वांग्या देवी, करनी माता, अन्नपूर्णा देवी, नागनेची माता। तो इस क्वेश्चन का जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।